हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो Kajal Pregnancy Point. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड, जैसे ही एक महिला गर्भ धारण करती है उसके मन में और बहुत तरह के सवाल चलते हैं कि जो मेरे साथ उतार चढ़ाव ये हार्मोन्स के हो रहे हैं वो किसके संकेत होते हैं, क्योंकि हमारी ओल्ड वाइफ्स हमारे खान पान से, हमारे चाल ढाल से या फिर हमारे उठने बैठने के तरीके से बता देती है कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक लड़का है या फिर लड़की है। मैं इस चैनल से कोई भी लिंग का भेदभाव नहीं करती हूँ, बट हम पहली बार जब गर्भवती होती हैं तो हमारे मन में बहुत सारी ऐसी जिज्ञासा होती है कि हमारे गर्भ में पल रहा शिशु क्या होता है। और कुछ ऐसे हार्मोन्स परिवर्तन के कारण जो ओल्ड वाइफ्स हमें अपना सटीक अंदाज़ा बता देती है और जो मेरे ऊपर बहुत ही सटीक अंदाजे उनके लागू हुए और मुझको जो है baby boy हुआ। आज मैं आपको baby boy के ही अपने Symptoms बताऊंगी ताकि आपके मन की जो भी जिज्ञासा है वो कई हद तक जो है कम हो सके और आपको baby boy के Symptoms पता लग सके। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश ज़रूर करूंगी, जिस किसी ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना। उससे क्या होगा, जब भी, भी मैं कोई वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आप तक आएगा और आप मेरी वीडियोस को देख सकते हो। तो फ्रेंड, पहला Symptoms ये है फ्रेंड्स कि देखिए, पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि फ्रेंड देखिए, मैं कोई डॉक्टर वगैरह नहीं हूँ, क्योंकि मेरे पास जो है ना कमेंट भी आते हैं कि आप क्या डॉक्टर हो जो आप बता रहे हो, तो मैं डॉक्टर वगैरह कुछ भी नहीं हूँ। जो मेरे अंदर मेरे बेटे के Symptoms थे मैं आपके साथ वही शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो पहला Symptoms था फ्रेंड, बहुत अधिक मात्रा में बोला जाता है कि अगर आप मीठा खा रहे हो तो आपको जो है बेटी होगी, ठीक है। वहीं पे अगर आप चटपटा खा रहे हो तो आपको जो है बेटा होगा, जैसे कि गोलगप्पे वगैरह का पानी अच्छा लग रहा है तो। बट मैं आपको ये बताना चाहती हूँ फ्रेंड कि मेरे साथ में क्या हुआ था कि जब मैं प्रेग्नेंट थी तो मुझको ना बिल्कुल भी मीठा खाने का मन नहीं है। मैं मीठा बिल्कुल खाती नहीं हूँ, मैं एक रसगुल्ला भी नहीं खा सकती हूँ और चीनी वाली चाय भी इतनी नहीं पी सकती हूँ। तो बहुत ज़्यादा मुझे मीठे से ना एलर्जी सी है, तो मैं चटपटा ही खाती थी। बट सडनली क्या हुआ, आठवें और नौवें महीने में मुझको मीठे खाने की क्रेविंग हो गई एकदम से और मैं मीठा खाने लग गई और मुझे उससे कोई दिक्कत भी नहीं होती थी और मैं आराम से दो रसगुल्ले या फिर एक बर्फ़ी वगैरह आराम से खा लेती थी। तो मुझको जो है ना मीठे की क्रेविंग होने लग जा, लो, हो गई थी कि मैं जलेबी खाऊं या फिर मैं काले वाले रसगुल्ले खाऊं। काले वाले रसगुल्ले का तो बहुत ही मन करता था मेरा, जैसे कि हम आपके हैकुन में वो बड़े वाले ब्लैक काले वाले रसगुल्ले होते हैं ना, वो वाले।
तो बहुत ज़्यादा उसकी क्रेविंग हो गई थी। तो मेरे साथ तो ये लक्षण बैठता, आपके साथ क्या हो रहा है वो मुझे आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। इसके बाद है फ्रेंड कि दूसरा सिम्टम्स मेरे साथ ये था कि मेरे सब लोग बोलते हैं कि जो इंसान मतलब कि लेफ़्ट हैंड साइड पे सोता है तो उसको baby boy होता है। वहीं पे मैंने कई सुना है कि कोई राइट हैंड साइड सोता है तो उनका बेबी गर्ल होती है। तो फ्रेंड देखिए, सभी अपने अपने तरीके से सोते हैं और जहाँ पे सभी को कंफर्टेबल होता है या तो लेफ़्ट हैंड साइड या फिर राइट हैंड साइड सोना सबको पसंद होता है। बट मैं अपने प्रेगनेंसी में शुरुआती दिनों में जो है ना मतलब कि राइट हैंड साइड पे सोती थी और उसके बाद जब जैसे जैसे मेरी प्रेगनेंसी एडवांस होती गई, फिर मुझे लेफ़्ट हैंड साइड सोना जो है अच्छे लगने लगा। बट जो हमारे डॉक्टर्स जो होते हैं, वो यही बताया करते हैं कि अगर हम लेफ़्ट हैंड साइड करवट लेके सोते हैं ना तो गर्भ में पल रहे शिशु को प्लेसेंटा के थ्रू आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा जाता है, बच्चे का विकास अच्छा होता है, बच्चे के ऊपर कोई भी दबाव नहीं पड़ता है, आपके गर्भाशय पे भी कोई दबाव नहीं पड़ता है। तो इसलिए आपको सोते टाइम जो है ना, अपना लेफ़्ट हैंड साइड ही सोना चाहिए ताकि अच्छे से बच्चे को खून वगैरह, ब्लड वगैरह मिल सके, ठीक है। क्योंकि क्या होता है ना फ्रेंड कि अगर हम सीधा सोएँगे ना तो उससे आपकी गर्भाशय पे जो है दबाव पड़ता है, फिर आपकी रीढ़ की हड्डी भी दर्द होती है, आप बोलते हो कमर में दर्द होता है तो वो इसलिए हो जाता है। बट आपको ऐसा ही नहीं है कि काजल ने बोला है तो लेफ़्ट हैंड साइड ही सोना है, लेफ़्ट भी सो सकते हो, राइट भी सो सकते हो। आप अपनी थोड़ी थोड़ी देर में ना पोजीशन को चेंज करते रहिए ताकि आपको भी कंफर्टेबल लगे और आपके बच्चे को भी कोई भी परेशानी ना हो, ठीक है। इसके बाद है फ्रेंड तीसरा जो सिम्टम्स है ये बहुत ही सटीक था मेरे अंदर कि प्रेगनेंसी में सर में दर्द होना। ये अर्ली प्रेगनेंसी के भी सिम्टम्स होते हैं कि हल्का हल्का हमारे सर के अंदर दर्द बना रहना, कोई भी कॉम्प्लिकेशन ना होने के बावजूद भी। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि आपके भी सर में दर्द बना हुआ है हल्का हल्का, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण मैं मान सकती हूँ कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक baby boy है। ये फ्रेंड मेरे बेटे के लक्षण हैं जो मैं आपको बता रही हूँ और जो मेरे साथ हुए हैं। तो किसी महिला पे तो ये सटीक बैठेंगे, किसी पे नहीं बैठेंगे। बट आपके मन में बहुत सारी ऐसी जिज्ञासा होती है ना कि baby boy के क्या Symptoms होते हैं, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल पहला वाला नहीं देखा है जो है काजल की प्रेगनेंसी, वहाँ पर जाके आप मेरे बेटे को भी देख सकते हो, अभी उसका बर्थडे था। क्योंकि फ्रेंड देखिए, सर में दर्द का जो रूल है ना वो ये है कि अगर आपकी मतलब कि जैसे कि आप टीवी वगैरह बहुत ज़्यादा देख रहे हो या फिर आपके बॉडी में पानी की कमी है तो आपके सर में दर्द हो सकता है, मगर आपके शरीर में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है और फिर भी मीठा मीठा सर में दर्द बना होता है ना फ्रेंड, ये मेरी ऑल ओवर प्रेगनेंसी में बना हुआ था और मुझको जो है baby boy हुआ था, ठीक है। इसके बाद बहुत ही सटीक लक्षण मैं आपको बताने की कोशिश करती हूँ, वो है मॉर्निंग सिकनेस, फ्रेंड्स मुझे तीन महीने ना बिल्कुल भी मतलब कि वोमिटिंग वगैरह नहीं हुई थी और मतलब कि उबकाई आती थी, सुबह उठते ही जो है उबकाई आती थी, उल्टी जैसा बिल्कुल हो जाता था, मगर उल्टी ना आने को नहीं होती थी, सिर्फ मुझे जो है ना पानी सा थूक सा निकलता था मुंह में से, बट बहुत तेज़ तेज़ की उबकाई आती थी, ऐसा लगता था जैसे बहुत सारी मैं उल्टी करूँगी, बट उल्टी ना होती नहीं थी। तो ये अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है ना तो आप मुझे ज़रूर बताना और कमेंट्स ज़रूर करना। आप बोलोगे कमेंट्स तो काजल आपने ऑफ़ कर रखे, बट मैं ऑन कर दूँगी। तो आप ना मुझे अपने सिम्टम्स भी लिख करके देना और आफ्टर डिलीवरी आपके बेटा होता है या बेटी होती है तो आप मुझे उसके बारे में भी बताने की कोशिश करना, ठीक है। इसके बाद है फ्रेंड कि आपको बहुत ज़्यादा भूख लगना, एक से लेके तीन महीने के बीच में अगर आपको बहुत ज़्यादा भूख लग रही ना तो ये भी माना जाता है कि जब आपके घर में baby boy होता है तो आपको भूख की क्रेविंग और भूख की ज़्यादा क्वांटिटी में खाने का मन करता है। फ्रेंड्स ये सिम्टम्स ना मेरे साथ बहुत था और मैं परेशान हो गई थी, क्योंकि जब मेरी रात को भी आँख खुलती थी ना, चाहे दो बजे खुले चाहे तीन बजे खुले, मैं अपने हस्बैंड को जगाती थी और बोलती थी मुझे भूख लग रही है, क्योंकि मैं अकेले ना वॉशरूम वगैरह नहीं जाती हूँ, बाहर है हमारा, तो मैं उनको जगाती थी ना, मुझे भूख लगती थी। तो मैंने ना मतलब कि प्रोटीन के बिस्किट रखे हुए थे। अगर आपके साथ भी ऐसा सिचुएशन है ना कि आपको भी रात को भूख लगती है तो प्रोटीन के आप बिस्किट रख सकते हैं, ड्राई फ्रूट रख सकते हैं और बादाम दो तीन खा लेती थी मैं ऐसी, तो उससे कोई भी हमारे प्रेगनेंसी के ऊपर कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं आता और हमारे बच्चा भी सही रहता है और उससे बच्चे को न्यूट्रिशन भी मिल जाता है अच्छा, और हमारी जो है भूख भी शांत हो जाती है। थोड़ी चीज़ ही खाने का मन करता है रात को कि जल्दी से हमारा पेट भर जाए और हम सो जाएँ। तो अगर आपके साथ भी ये सिम्टम्स हो रहे हैं ना फ्रेंड्स, तो आप कई हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक baby boy है। नौ महीने बाद एक आप राजकुमार को जन्म देने वाले हो। अगर अभी तक किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और अगर ऐसी आपको वीडियो रोज़ देखनी है तो बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना, उसी से मेरा नोटिफिकेशन आप तक आएगा और आप मेरी वीडियो को देख सकते हो। अगर आपके मन में इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी मन में डाउट चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर सकते हो। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना और अपने बच्चे का ध्यान रखना, सुरक्षित रहना, सेफ रहना, इंजॉय करना अपनी प्रेगनेंसी को। Take care, bye bye.